नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की समिट kazakhstan के Astana में चल रही थी, जहां पर Russia और China फिर से कॉन्फ्लिक्ट के अंदर देखने को मिले, एक दूसरे के खिलाफ देखने को मिले central Asia के इशू के चलते। 2022 के अंदर यही Russia China के बीच में all time friendship treaty, no border strategic partnership ये साइन हुई थी, जिसके कारण से ये बताया जा रहा था कि यार Russia और China के बीच में इस अच्छी दोस्ती के कारण हो सकता है कि भारत और Russia के रिलेशन जो है वो आपस में खराब हो जाए। बट अब धीरे धीरे करके ये प्रूव होता हुआ दिखाई दे रहा है कि एक्चुअल में वो जो पार्टनरशिप हुई थी वो केवल वेस्ट की कंट्रियों के खिलाफ थी, ताकि ये दोनों देश वेस्ट के खिलाफ साथ में मिलकर लड़ सकें। इनका कोई भी एम लॉन्ग टर्म में ऑल टाइम फ्रेंड के रूप में रहना नहीं है, क्योंकि एक सिंपल सा नियम है, दो एग्रेसिव कंट्री कभी भी ऑल टाइम फ्रेंड नहीं हो सकती। हालांकि india और Russia के बीच की जो दोस्ती है वो ऑल टाइम फ्रेंड के रूप में देखने को मिल रही है, और यहां पर क्लियर होता हुआ दिखाई दे रहा है कि India Russia के रिलेशन के ऊपर कोई भी असर नहीं पड़ेगा Russia China की फ्रेंडशिप के कारण। अब ऐसा क्यों होगा और अभी क्या हुआ है, इसे मैं शुभेंद्र सिंह चौहान डिटेल में आप लोगों के साथ में चर्चा करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में S R C ten Telegram group के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको मिल जाएगी। UPSC, सीएससी की तैयारी करना, india के टॉप एजुकेटर से Offline classes के अंदर जुड़ना है तो आप लोगों के पास में बहुत अच्छा मौका है। Unacademy अब केवल ऑनलाइन ही रहा, Unacademy अब ऑफलाइन भी आ चुका है। दिल्ली के करोलबाग मुखर्जी के अंदर, प्रयागराज के सिविल लाइंस के अंदर ऑलरेडी हमारे सेंटर्स खोले जा चुके हैं, जहां पर india के ये टॉप एजुकेटर्स आप लोगों को Offline classes के अंदर पढ़ाएंगे और वन ऑन वन गाइडेंस देंगे। साथ में GS, C SAT, essay writing, ethics, इन सारी चीजों का कंप्लीट कवरेज दिया जाएगा along with mentorship, doubt solving and test series. अगर आपको Unacademy के ऊपर जुड़ना है तो आप लोगों के पास में अच्छा मौका है। Unacademy ऑफलाइन आ चुका है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां से कई सारे टॉपर्स निकले हैं। पिछले साल 2023 के अंदर टॉप 10 में 4 बच्चे, टॉप 20 में 10 और टोटल 315 बच्चे Unacademy से क्वालिफाई हुए थे। इनमें से मैक्सिमम बच्चे इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम या टेस्ट सीरीज के नहीं, बल्कि हमारे प्लेटफॉर्म पे पढ़े हुए बच्चे, हमारे टॉप एजुकेटर द्वारा गाइड किए हुए बच्चे हैं। अगर आप भी Unacademy के ऊपर जुड़ना चाहते हो तो बिल्कुल से जुड़ सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने 3 लिंक दी हुई है, 3 अलग-अलग सेंटर्स की। पहली है ऐसे बच्चों के लिए जो दिल्ली के अंदर है वो हिंदी मीडियम में है, वो मुखर्जी नगर वाले सेंटर पर रजिस्टर करेंगे। हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी, कंप्लीट गाइडेंस देगी। अगर आप दिल्ली में हो, इंग्लिश मीडियम में हो, तो आप करोलबाग वाले सेंटर पे एनरोल करोगे। अगर आप प्रयागराज में हो और आप यूपी पीसीएस या UPSC इंग्लिश या हिंदी मीडियम में करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रयागराज वाले सेंटर के ऊपर आप एनरोल कर सकते हो। चलिए दोस्तों, समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पे हुआ क्या है। देखो, दुनिया भर के लीडर या कहूँ शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के सारे लीडर आपको इस समिट के अंदर देखने को मिलेंगे जो रिसेंटली Astana के अंदर हुई। हालांकि भारत के प्रधानमंत्री ने इस समिट को अटेंड नहीं किया। आप भारत के प्रधानमंत्री की जगह भारत के फॉरेन मिनिस्टर s jaishankar साहब को यहाँ पर देख सकते हो।
भारत के प्राइम मिनिस्टर ने बात आती है इस मीटिंग को क्यों अटेंड नहीं किया, तो देखो सारे स्पेकुलेशन है। हुआ कुछ ऐसा है कि भारत के प्रधानमंत्री ने ये कहा कि पार्लियामेंट्री सेशन के साथ में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की समिट क्लैश कर रही है, इस कारण से वो इस मीटिंग में नहीं आ पाएंगे। बट ये रीजन थोड़ा सा इलॉजिकल लगा लोगों को, इसलिए क्योंकि जुलाई के ही एक हफ्ते के अंदर अंदर, अभी पांच दिन के अंदर भारत के प्रधानमंत्री Russia जाने वाले हैं और पार्लियामेंट्री सेशन के लिए इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को तब स्किप किया जाता है जब ऐसा सेशन हो जो बहुत इंपॉर्टेंट हो, जैसे नो कॉन्फिडेंस मोशन पास होने वाला हो या फिर सेंसर मोशन पास होने वाला हो या फिर मोशन ऑफ थैंक्स पास होने वाला हो। ऐसे सारे मोशन जो सरकार को गिराने की क्षमता रखते हैं उस समय पर हो सकता है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को इसलिए छोड़ा जाए ताकि पार्लियामेंट्री सेशन को अटेंड किया जाए। बट अभी ऐसा कुछ भी नहीं देखने को मिल रहा था, उसके बावजूद भी पार्लियामेंट्री सेशन का बहाना बनाते हुए SCO की समिट को यहाँ पर भारत के प्रधानमंत्री ने अटेंड नहीं किया, जिसके कारण से कई सारे एक्सपर्ट्स का कहना यह था कि हो सकता है कि China के साथ में बॉर्डर क्लैशेस या Russia यूक्रेन वॉर के लिए भारत की एक नई स्ट्रेटजी अब दुनिया के सामने आए। बट जो मेन एजेंडा है हमारा इस सेशन का वो ये है कि यार Russia और China के बीच में अभी क्या कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल रहा है। देखो, China का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव आप जानते ही हो। China का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है जिसके जरिए China एशिया, अफ्रीका और यूरोप को एक साथ जोड़ना चाहता है वन बेल्ट वन रोड के जरिए। अब China के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में central Asia बहुत इंपॉर्टेंट है, एक क्रूशियल रोल प्ले करता है, क्योंकि एक तो ये China के जस्ट पड़ोस में है, दूसरा कि ये स्ट्रेटेजिक लोकेशन है क्योंकि ये नॉर्थ एशिया से साउथ एशिया को, ईस्ट एशिया से वेस्ट एशिया को जोड़ता है। ऐसी कंडीशन ये जो central Asia है, यहां पर अगर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट China बनाता है तो वो पूरे एशिया के अंदर, इवन एशिया की यूरोप और अफ्रीका से कनेक्टिविटी दे पाएगा। मतलब सबसे crucial part belt and road initiative का central Asia है, जिसके कारण से China बल्क में इस रीजन के अंदर इन्वेस्ट करता है। China के इस इन्वेस्टमेंट के कारण China की यहाँ पर पावर बढ़ रही है, हेजीमनी बढ़ रही है, जिसके वजह से Russia की हेजीमनी के ऊपर यहाँ पर थ्रेट उभर रहा है। अब आप कहोगे अरे सर ये कैसी इलॉजिकल सी बात है, ऐसा कैसे हो सकता है? इसको आप अपने ऊपर फील करो। यहाँ india है, india की हेजीमनी है इंडियन ओशन में। China ने जब पाकिस्तान में, China ने जब बांग्लादेश में, China ने जब म्यांमार में, China ने जब जिबूती के अंदर इन्वेस्ट करना शुरू किया तो ऑब्वियसली China की पावर इस रीजन के अंदर बढ़ने लगी, जो भारत की हेजीमनी के ऊपर थ्रेट हो गया। और भारत और China के बीच में डिस्प्यूट जो पहले जमीन पे थे वो समुद्र पे भी उभर के आ गए। सिमिलरली central Asia जो कि एक समय पे यूएसएसआर का भाग हुआ करता था, जिसके साथ में हिस्टोरिकल, कल्चरल, लिंग्विस्टिक और इकोनॉमिक टाइज Russia के हैं, और Russia यहाँ पर मेजर पावर के रूप में देखने को मिलता है। central Asia की डिपेंडेंसी है Russia के ऊपर।
पर अब China के इन्वेस्टमेंट के बढ़ने के कारण China यहाँ पर ज़्यादा पावरफुल होता हुआ दिखाई दे रहा है। ये क्लियरली आप कई सारे न्यूज़ आर्टिकल के इस स्टेटमेंट में देख सकते हो। China economic strength dwarf Russia's position in Central Asia, China heavily invest in Central Asia infrastructure through Belt and Road Initiative gaining the influence. इसी कारण से Russia भी अपने इन्फ्लुएंस को Central Asia के अंदर कंटिन्यू रखना चाहता है, China अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ाना चाहता है, और दोनों के लिए Shanghai Cooperation Organization एक इंपॉर्टेंट स्टेज है, क्योंकि Shanghai Cooperation Organization में kazakhstan, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान यानी कि पांच सेंट्रल एशियाई देशों में से चार देश देखने को मिलते हैं, जिसके कारण से ये कंट्रियां Central Asia के अंदर कोऑपरेट करने के लिए, Central Asia में अपनी हेजिमनी को बढ़ाने के लिए SCO को ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानती है। जैसे Russia ने इस बार कहा, we believe that SCO and another major organization BRICS are the main pillar of the new world order and engine in terms of establishment of genuine multilateralism in world affairs. वहीं दूसरी तरफ China इस Shanghai Cooperation Organization की summit में क्या कर रहा था, ये Central Asia के अलग-अलग देशों से जाता, उनसे मीटिंग करता और उनसे कहता है कि हम इतना इन्वेस्ट कर देंगे, हम उतना इन्वेस्ट कर देंगे, जिसके कारण से Russia को दिक्कत होना शुरू हो चुकी है। अब ये जो दिक्कत है ये हो रही है 2022 के अंदर no border strategic partnership, friendship treaty, इन सारी चीज़ों के बावजूद, क्योंकि एक्चुअल में Russia और China दोस्त है ही नहीं, हिस्टोरिकली ये कभी दोस्त थे भी नहीं। अभी इन दोनों ने अपनी दोस्ती बढ़ाने का प्रयास किया है, india के खिलाफ नहीं, वेस्टर्न कंट्रियों के खिलाफ, क्योंकि वेस्टर्न कंट्रियों के लगातार सैंक्शन Russia के ऊपर और China के एग्रेशन के खिलाफ देखने को मिल रहे थे। क्योंकि इन दोनों के खिलाफ एग्रेशन देखने को मिल रहा था वेस्टर्न कंट्रियों के द्वारा, इस कारण से ये दोनों कंट्रियां वेस्टर्न कंट्रियों के खिलाफ अपनी पार्टनरशिप को स्ट्रॉन्ग कर रही थी। उसके बावजूद भी Russia भारत के साथ में रेगुलर कोलेब्रेशन करता हुआ दिखाई देता है China के रिलेशन की ताक पे। जैसे international north south transit corridor, जो कि China के ही बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का काउंटर है, Russia द्वारा शुरू किया गया, इसको वापस से रिवाइव कर दिया Russia ने रिसेंटली। इवन China के भी आप ऐसी हरकतें देखोगे, 2023 के अंदर China क्या करता है, China द्वारा एक आइलैंड है हेन जियाजी आइलैंड। हेन जियाजी आइलैंड एक आइलैंड है जो कि Russia क्लेम करता है और Russia के रीजन में आता है, पर China ने 2023 के अंदर इस आइलैंड को अपने मैप के ऊपर दिखा दिया, जिसके कारण से वही 1960s वाला हिस्टोरिकल कॉन्फ्लिक्ट Russia और China के बीच में जिस समय पर दोनों एक दूसरे के खिलाफ न्यूक्लियर वॉर पे उभर आए थे जेन बाओ आइलैंड के लिए, वही कॉन्फ्लिक्ट वापस से उभरता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये सारे डिस्प्यूट हम लोगों को देखने को मिल रहे हैं। आई होप आप लोगों को ये सारी बातें समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे साथ टेन कमेंट करना, UPSC सीएससी की तैयारी करना india के टॉप एजुकेटर से। अगर आप लोगों को Offline classes के अंदर पढ़ना है तो आप लोगों के पास में अच्छा मौका है। Unacademy अब ऑनलाइन ही रहा है, Unacademy अब ऑफलाइन भी आ चुका है। सो दोस्तों that's all from my side. जय हिंद, जय भारत।